Hello friends, आज के इस वीडियो में हम 8 से 12 महीने के बच्चे के लिए कपड़े की टोपी बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर ये कॉटन का लाइनिंग का कपड़ा लिया है और ये हमारा मेन फैब्रिक है। आप कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं इस टोपी को बनाने के लिए। अगर आप थोड़ा मोटा कपड़ा ले रहे हैं तो आप सिंगल कपड़े में भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अस्तर वाले कपड़े की चौड़ाई हमने रखी है 10 इंच और इसकी लंबाई हमने रखी है 16 इंच। अगर आपका मेन फैब्रिक थोड़ा पतला है या फिर आप सिंथेटिक कपड़े का यूज़ कर रहे हैं तो आप अस्तर में कॉटन के कपड़े का ही यूज़ करें। तो इसके चारों तरफ हम सिलाई लगाकर दोनों को एक साथ कर लेते हैं। अगर आप सिर्फ कॉटन के कपड़े से ये कैप बनाकर तैयार कर रहे हैं और कपड़ा थोड़ा मोटा है तो आपको लाइनिंग का कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं है। ये हमने सिलाई लगा ली है। अब चारों तरफ जो एक्स्ट्रा मेन फैब्रिक है उसे हम लाइनिंग के फैब्रिक के बराबर से कट कर लेते हैं। मेन फैब्रिक हमने थोड़ा एक्स्ट्रा इसलिए रखा था क्योंकि जब हम इसके चारों तरफ सिलाई लगाते हैं तो थोड़ा कपड़ा इधर उधर हो जाता है तो वो बाद में एडजस्ट हो जाता है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे। अब हम इसे बीच से ऐसे फोल्ड करेंगे और अब यहाँ से जो खुला वाला कॉर्नर है वहाँ से हम लगभग 1.5 इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से इसे गोलाई देंगे और इसे यहाँ से कट कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो हमने कट कर दिया है यहाँ पर भी हम सिलाई लगा लेते हैं क्योंकि यहाँ पर जो हमने सिलाई लगाई थी वो कट गई है। अब यहाँ पर ये हमने एक पीस और लिया है मेन फैब्रिक से और इसकी लंबाई हमने रखी है 14 इंच और चौड़ाई हमने रखी है 4 इंच। इसे हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इस तरह से प्लीट्स डालकर इसे फोल्ड करेंगे। तो 14 इंच लंबाई में हमें इसे फोल्ड करना है क्योंकि ये जो हमने स्टेप ली है इसकी लंबाई 14 इंच है, तो इसके बराबर से हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम साइड से लगभग 3 इंच हम ऐसे ही छोड़ देते हैं और इसके ऊपर से हम प्लीट्स डालना स्टार्ट करेंगे। तो ऐसे प्लीट्स डालते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। अब यहाँ पर भी हम 3 इंच ऐसे ही छोड़ देंगे और सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ पर हम इसे इंच टेप से नाप लेते हैं। तो ये लगभग 16.5 इंच है। तो दोनों साइड हम छोटी-छोटी सी प्लीट्स और डाल लेते हैं क्योंकि हमें 14 इंच लंबाई चाहिए इसकी। और अब हम इसे नाप लेते हैं। तो ये हमारे पास बराबर से 14 इंच आ गया है। अब ये वाला पीस हम इसके साथ में स्टिच करेंगे। तो दोनों के सीधे साइड हमने एक दूसरे की तरफ करके रखे हैं और यहाँ पर सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। तो लगभग आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम ऐसे सिलाई लगाएंगे।
अब यहाँ से जो सिलाई का मार्जिन है इसे अंदर की तरफ लेते हुए हमें इसे ऐसे फोल्ड करना है, फिर ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। अब हम इस पर यहाँ पर ये लेस स्टिच कर रहे हैं। अगर आप लेस नहीं लगाना चाहते हैं तो आप इसके पैरेलल एक सिलाई और लगा लें, एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए। और लेस लगाना चाहते हैं तो लेस भी लगा सकते हैं। लेस आपके पास जो भी हो वो आप लगा सकते हैं। छोटी लेस लगाना चाहें तो छोटी भी लगा सकते हैं। यहाँ पर हम इस पर एक सिलाई और लगा लेते हैं। बिना लेस की भी ये कैप बहुत ही सुंदर बनकर तैयार होगी। अब यहाँ पर हमने एक स्ट्रैप और रेडी करी है जिसकी चौड़ाई हमने रखी है दो इंच और इसकी लंबाई हमने रखी है तीस इंच। तो यहाँ पर हमने कॉटन के कपड़े से ही ये स्ट्रैप कट करके तैयार करी है अस्तर वाले कपड़े से। तो इसे हम बीच से फोल्ड करेंगे और इसके सेंटर पॉइंट पर हम मार्क करेंगे। तो यहाँ पर हमने कट लगाकर मार्किंग कर ली है। देखिए ये सेंटर पॉइंट है इसका और यहाँ पर ये जो कैप है इसमें भी हम इस साइड इसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे। तो यहाँ पर भी हम निशान लगा लेते हैं। अब इस सेंटर पॉइंट से दोनों साइड हमें प्लीट्स डालनी है। तो यहाँ पर देखिए ऐसे प्लीट्स डालेंगे हम, दो से तीन जितनी भी प्लीट्स आपके आए आप डाल सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पर तीन प्लीट्स डाल दी हैं और अब इसके दूसरे साइड भी हमें प्लीट डालनी है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में डालनी है। तो सेंटर में बॉक्स प्लीट जैसी बन जाएगी। तो यहाँ पर भी हम प्लीट्स डालेंगे, दोनों साइड बराबर से डालनी है। तो इस साइड भी हम तीन प्लीट्स डाल लेते हैं। अब हम इसे इंच टेप से नाप लेते हैं। तो इसकी लेंथ हमें चाहिए लगभग दस इंच। तो यहाँ पर हमारे पास ये आई है साढ़े नौ इंच। तो दोनों साइड से ये जो लास्ट की प्लीट है इनको हम छोटी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम आठ से बारह महीने के बच्चे के लिए कैप बनाकर तैयार कर रहे हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ से इस कैप की लंबाई जो है वो लगभग दस इंच चाहिए। देखिए अब ये बराबर से दस इंच आ गई है। अब यहाँ पर स्ट्रैप का जो सेंटर पॉइंट है, यहाँ पर जो हमने मार्किंग करी थी, इसे हम यहाँ से कैप के सेंटर पॉइंट से मिला के रखेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। तो ऐसे हमें इस पर सिलाई लगानी है।
अब हम स्ट्रैप को ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर यहाँ से ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगानी है। यहाँ से ये जो मार्जिन है इसको हम अंदर की तरफ दबाते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे। दूसरे साइड भी हमें बिल्कुल ऐसे ही फोल्ड करके इस पर सिलाई लगानी है। तो देखिए ये हमारी आठ से बारह महीने के बच्चे के लिए कैप बनकर तैयार हो गई है। इसी तरह से आप छोटी और बड़ी कैप भी बनाकर तैयार कर सकते हैं मेजरमेंट लेकर। पाँच से दस मिनट में ये टोपी बनकर तैयार हो जाती है और बच्चों को बिल्कुल फिट आती है और कंफर्टेबल भी रहती है।